snapchat ID login problem. जैसे ही दोस्तों आप जो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए जाते हो तो यहाँ पे लिख के आ जाता है please wait your connection and try again support code C fourteen B. इस तरीके की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है। आप जो अपनी snapchat के आईडी को, snapchat के अकाउंट को लॉगिन करने जाते हो अपने फ्रेंड्स, अपने इंस्टाग्राम मतलब snapchat में, तो ऐसे में आपको ये दिक्कत आ जाती है, ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस प्रॉब्लम को हम जो है सॉल्व करने वाले हैं। आज इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। अगर आपको भी ये आपके भी snapchat के अंदर आपकी यहाँ पे आईडी जो अकाउंट जो होता है लॉगिन नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहो। तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ये प्रॉब्लम आ रही है और आपके पास चाहे कोई सा भी फ़ोन हो, Redmi, Vivo, Oppo, Samsung, Realme, Poco, तो सिंपली आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करनी है। आपको बस अपनी मोबाइल की सेटिंग्स में जाना होगा। देन फ्रेंड्स आप सभी को स्क्रॉल डाउन करके आपको जो है यहाँ पे ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे आप जैसे ही ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको जाना होगा ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आपको ढूंढ लेना है, ठीक है। सिंपली ये वाला जो है ऐप मैनेजमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको टैप करना है। आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे एक सर्च बार देखने को मिल रहा है ना ऊपर, यहाँ पे आपको सर्च करना है snapchat. अब सिंपली आपको सर्च करना है snapchat, then snapchat आ जाएगा तो इसके ऊपर क्लिक करके अपने snapchat को ओपन कर लेना है। जैसे ही यहाँ पे आप ओपन कर लोगे, यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज के नाम से, जिसमें आपको क्लिक करके आपको इसकी जो है स्टोरेज क्लियर कैच करनी होगी और जो यहाँ पे आपको मैनेज स्पेस पे क्लिक करके आपको यहाँ पे इसकी स्टोरेज को डिलीट करनी होगी, क्लियर डाटा कर देना है अपने snapchat का। उसके बाद आपको सिंपली आपको क्या करना होगा, आपको प्ले स्टोर ओपन करके snapchat को सर्च करना होगा। यदि आपको कोई भी snapchat के ऊपर अपडेट देखने को मिल रहा है तो सिंपली आपको जो है अपने snapchat को अपने प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। तो अपडेट सब कुछ करने के बाद क्या करना होगा, सिंपली आपको जो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, आपको सिंपली आपको ना अपने जो है मोबाइल डाटा को ऑफ करना है, एरोप्लेन मोड को ऑन करना है मोबाइल के, फिर उसके बाद एरोप्लेन मोड को ऑफ करके फिर डाटा को ऑन कर देना है। अब फ्रेंड्स इतना सब कुछ करने के बाद आपको क्या करना होगा, सिंपली अपने snapchat को प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लो। अपडेट करने के बाद अपने snapchat को ओपन करके आप यहाँ से जाओ एंड डायरेक्टली अपने नंबर को लॉगिन कर लो। हंड्रेड परसेंट आपका लॉगिन हो जाएगा, मैं लिख के दे देता हूँ। आप जाके ट्राई कर लो एक बार से और आपका जो है लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नई नई वीडियो में।